हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड, आज की इस क्लास में हम सभी प्रीवियस पेपर को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि बिहार उत्पाद सिपाही का प्रीवियस पेपर है। बिल्कुल ओरिजिनल पेपर है, हल प्रश्न पत्र है। 31/7/2016 को जो एग्जाम हुआ था उत्पाद सिपाही का, इसी का पेपर को सॉल्व करने वाले हैं, क्योंकि इसका वैकेंसी आया हुआ है। और जब तक प्रीवियस पेपर को आप सभी प्रॉपर नहीं समझ लीजिएगा क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया था, तब तक आप तैयारी नहीं कर पाइएगा। तो आज के इस पेपर को आपसे शुरू से अंत तक सॉल्व कीजिए और लास्ट में देखिए कितने क्वेश्चन को आप सभी सॉल्व कर पाते हैं आज के इस प्रीवियस पेपर में। तो चलिए शुरू करते हैं। बिल्कुल ओरिजिनल पेपर है, आप सभी देख सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, सस्पिशन नहीं रखना है। पूरा पेपर को सॉल्व करके अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। हम सभी क्लास को एक बार लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी को प्रेस कर लीजिएगा आप सभी। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने किस वर्ष अपनी स्थापना के 150 वर्ष पूरा होने को मनाया है? तो इसका right answer option number B हो जाएंगे, 2002 में मनाया है फ्रेंड। ऑप्शन नंबर बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका right answer option number A हो जाएंगे, 15 मई को। फ्रेंड, हर एक वर्ष 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है, ध्यान में रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 ये बन रहे हैं, भारतीय रेलवे बिजली के इंजन बनाती है। तो इसका right answer option number C हो जाएंगे, चितरंजन में बनाई जाती है, याद रखेंगे option number C correct answer रहेंगे। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, पश्चिम मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है फ्रेंड? तो इसका right answer option number A हो जाएंगे, जबलपुर में। देखिए पश्चिम मध्य रेलवे का जो मुख्यालय स्थित है ये कहाँ पे है? जबलपुर में है। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, मानचित्र पर बनाई गई वे रेखाएं जो समुद्र से बराबर ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाती है कहलाती है। तो option number A right answer हो जाएंगे, कंटूर से रेखाएं कहा जाता है इसे। Option number A correct answer रहेंगे, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, उकाई परियोजना किस नदी पर स्थित है फ्रेंड? तो जो भी ऑप्शन में सी को टिक कर रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, आंसर को मैच कर लीजिएगा। ताप्ती नदी पर स्थित है उकाई परियोजना। Option number C, sorry option number D correct answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर है।
तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे सुएज नहर। देखिए सुएज नहर जो है ये भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ने वाली नहर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे क्वेश्चन नंबर 9, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे सारनाथ में। देखिए गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश जो दिया था वो सारनाथ में दिया था। ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ? बोध गया में हुआ था। लुम्बिनी में इसका जन्म हुआ था और कुशीनगर में मृत्यु हुआ था, याद रखिएगा। सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिया था? तो श्रावस्ती में दिया था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं question number 8। Question number 8 ये बन रहे हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जो स्थित है फ्रेंड ये है जेनेवा में। Option number B right answer है जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे अपना क्वेश्चन नंबर 9, डिप्थीरिया रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है फ्रेंड? तो देखिए डिप्थीरिया रोग से जो अंग प्रभावित होता है वो गला प्रभावित होता है। Option number C right answer रहेंगे। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 10, श्रीकांत उपन्यास के रचनाकार कौन है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी हो जाएंगे शरद चंद्र इसके रचनाकार हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, भारतीय संविधान की धारा 370 निम्नलिखित में से किसको निरूपित करती है फ्रेंड? तो आपसे को बताऊंगे भारतीय संविधान की धारा 370 जो संबंधित है वो संबंधित है जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा से संबंधित है। Option number D right answer रहेंगे, याद रखिएगा आप सभी, option number D correct answer रहेंगे। 370 जो है कि जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा प्रदान करता था जो कि और इसे समाप्त भी कर दिया गया है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, भारतीय संविधान की किस अनुसूची का संबंध भाषाओं के साथ है? तो राइट आंसर ऑप्शन में डी हो जाएंगे 8वीं अनुसूची। भारतीय संविधान का 8वीं अनुसूची जो है ये भाषाओं से संबंधित है और इसमें कुल 22 भाषा को शामिल किया गया, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, सोडा वाटर बनाने के लिए प्रयोग किया जाने वाला सॉरी जाने वाली गैस कौन सी है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में सी जाएंगे कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। क्वेश्चन क्लियर है, याद रखेंगे आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं कि मणिपुर राज्य की राजधानी कहाँ है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे इम्फाल। देखिए इम्फाल जो है मणिपुर राज्य की राजधानी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किस पर है?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे योजना आयोग पर था। देखिए योजना आयोग की स्थापना जो हुआ था वह 1950 में हुआ था। कब हुआ था? 1950 में योजना आयोग की स्थापना हुआ था और पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत 1951 से लेकर 1956 तक चला था। याद रखिएगा आप सभी, 5 वर्ष का पंचवर्षीय योजना चलता था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, ए जरा कब का संबंध किस खेल से है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे पोलो खेल से संबंधित है ए जरा कप। याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे, रेडियो का आविष्कार किसने किया था फ्रेंड? तो जो भी ऑप्शन में डी को टिक करें बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे मार्कोनी ने। देखिए रेडियो का आविष्कार जो किया था वो मार्कोनी के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, चंडीगढ़ के रॉक गार्डन के सृजन करता है। ए राइट आंसर रहेंगे नेक चंद है, option number A right answer रहेंगे। याद रखिएगा आप सभी नेक चंद। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, कोलंबिया अंतरिक्ष यान स्पेस शटल जिसमें भारतीय मूल की वैज्ञानिक कल्पना चावला, कल्पना चावला की विस्फोट के दौरान मृत्यु हो गई, किस देश का था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे अमेरिकी निवासी था। याद रखिएगा कल्पना चावला था भारत का, पर इसने अमेरिका का नागरिकता ले लिया था, तो इसीलिए ये अमेरिकी निवासी हो गया। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, एड्स रोग अक्षर ए का तात्पर्य है। एड्स रोग में अक्षर ए जो है इसका क्या तात्पर्य है? तो right answer option number B हो जाएंगे एक्वायर्ड। ए का जो तात्पर्य है फ्रेंड वो एक्वायर्ड ए का तात्पर्य है एड्स में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, भारत में स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली बॉडी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे सेबी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, पीतल किसका मिश्र धातु है? तो इसका ऑप्शन में सी राइट आंसर है तांबा और जस्ता का मिश्र धातु होता है पीतल। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, कार्बन का शुद्धतम रूप है। तो देखिए कार्बन का शुद्धतम रूप जो है वो क्या है? हीरा। हीरा जो होता है वह कार्बन का शुद्ध रूप होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे, नीले लिटमस को लाल रंग में बदलता है। तो नीले लिटमस को लाल रंग में कौन बदलता है? तो अम्ल बदलता है। देखिए अम्ल जो है ये नीले लिटमस को लाल रंग में बदलता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे फ्रेंड, Question नंबर 26, दूरदृष्टि दोष को किस लेंस के प्रयोग से ठीक की जा सकती है? तो राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे उत्तल लेंस से। देखिए दूरदृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु दिखाई देता है पर निकट की वस्तु दिखाई नहीं देता है, तो निकट की वस्तु को देखने के लिए हम सभी उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं और दूर की वस्तु देखने के लिए हम सभी अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, एक माइक्रोन बराबर होता है, तो एक माइक्रोन बराबर जो होता है 0.001 मिमी होता है। Option number B right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कोई साइकिलिंग सवार किसी मोड़ पर घूमता है तब वह, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे भीतर की ओर झुकता है। कोई भी साइकिल सवार जो है कि मोड़ पर जब घूमता है तो वो भीतर की ओर झुकता है, याद रखिएगा। और भीतर की ओर झुकने का कारण क्या है, ताकि उसका गुरुत्वाकर्षण बना रहे और वो गिरे ना। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सामान्यतः कुंजी का प्रयोग दो पूंजियों के बीच डैश गति को रोकने के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में से हो जाएंगे कक्षीय गति को रोकने के लिए किया जाता है। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे फ्रेंड, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे मध्य प्रदेश में। देखिए मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सोयाबीन का उत्पादन होता है, याद रखिएगा। जो भी ऑप्शन में बी को टिक करे बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31, पेट्रोलियम पाया जाता है फ्रेंड, सेडिमेंट्री बेसिन में पाया जाता है पेट्रोलियम। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिए इसकी अध्यक्षता जो करता है फ्रेंड वो प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा आप सभी, किसके द्वारा किया जाता है? तो प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु के रूप में किसे जाना जाता है? तो आप सभी को बताओगे महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु किसे माना जाता है? तो गोपाल कृष्ण गोखले को माना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होंगे, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34, लाख बख्श के नाम से जाने जाने वाला भारतीय शासक कौन था? लाख बख्श के नाम से जाने जाने वाला भारतीय शासक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसे लाखों का दान करने वाला भी कहा जाता है, जिसने गुलाम वंश की स्थापना 1206 में की थी। 1206 में गुलाम वंश की स्थापना की थी, जो कि मोहम्मद गौरी का गुलाम था।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 35, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे राष्ट्रपति। देखिए राष्ट्रपति जो है कि मौलिक अधिकारों का निलंबन कर सकता है। देखिए मौलिक अधिकार जो लिया गया है यूएसए देश से लिया गया है, याद रखिएगा आप सभी, संयुक्त राज्य अमेरिका देश से लिया गया है। और मौलिक अधिकार जो है वो 12 से 35 तक है, अनुच्छेद 12 से 35 में मौलिक अधिकार है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 36, किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी जाएंगे, एडवोकेट जनरल होता है किसी भी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, हितोपदेश के लेखक हैं। तो इसके लेखक हैं नारायण पंडित। हितोपदेश के लेखक कौन है? नारायण पंडित हैं। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बुल और बियर किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है फ्रेंड स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित है बुल और बियर, याद रखिएगा आप सभी, स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना की गई थी। तो आप सब याद रखिएगा इसकी स्थापना की गई थी 1964 ईस्वी में। Option number C right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, रेड किस देश की मुद्रा है? ए राइट आंसर रहेंगे, दक्षिण अफ्रीका देश की मुद्रा है red. Option number A correct answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, पहला पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे, रियो डी जेनेरो में हुआ था पहला पृथ्वी सम्मेलन। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 42, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। तो इसका option number B right answer रहेंगे, हर एक वर्ष 11 जुलाई को फ्रेंड विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं। Option number B right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो इसमें भोजक कहा गया है। इसे पाली ग्रंथों में ग्राम के मुखिया को भोजक कहा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, 13वीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे खान। खान जो है फ्रेंड ये 13वीं शताब्दी के आसपास में सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, डेल्फ नामक डच नौका ने 1605 में कहाँ लंगर डाला था?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे, मसूलीपट्टनम में डाला था लंगर। ए करेक्ट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, गुप्त वंश के ह्रास के पश्चात उत्तर भारत के बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया था? तो इसका option number C right answer रहेंगे, हर्षवर्धन ने किया था, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना 1206 में किया था। इसका वास्तविक संस्थापक कौन था गुलाम वंश का? तो इल्तुतमिश था, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, निम्नलिखित घटनाओं में कौन सा सही घटना 1919 में घटित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे, जलियांवाला बाग हत्याकांड। देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था 13 अप्रैल 1919 को घटित हुआ था, कहां पे? अमृतसर में हुआ था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, 1916 में मद्रास में स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में से हो जाएंगे एनी बेसेंट थे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कानपुर में नेतृत्व किया था फ्रेंड? तो देखिए ये नेतृत्व जो किया गया था नाना साहेब के द्वारा किया गया था कानपुर में नेतृत्व। Option number D right answer रहेंगे। क्वेश्चन क्लियर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे, जिसे ए ओ ह्यूम के नाम से भी जानते हैं। इसने 1885 ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना की थी। पहला अध्यक्ष कौन था? व्योमेश चंद्र बनर्जी इसका पहला अध्यक्ष था, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन 1885 में मुंबई में व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। उस समय भारत का वायसराय कौन था फ्रेंड? तो याद रखिएगा आप सभी, उस समय का वायसराय जो था लॉर्ड डफरिन था। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुई थी। उस समय उसके उद्देश्यों में कौन सी बात सम्मिलित नहीं थी?
तो right answer option number D हो जाएंगे उपरोक्त में से सभी। द्विराष्ट्र सिद्धांत, भारत का सांप्रदायिक विभाजन और पाकिस्तान की मांग, ये सभी उसके उद्देश्यों में शामिल नहीं थी जब 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के आरक्षण की व्यवस्था है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे अनुच्छेद 29 में है। अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यकों के हितों की आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे, संविधान के किन अनुच्छेदों में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे 12 से 35 में फ्रेंड मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे, निम्नलिखित में से यौगिक कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में दी जाएंगे अमोनिया जो है फ्रेंड ये एक यौगिक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, पीलिया किस अंग का रोग है? तो देखिए पीलिया रोग जो होता है फ्रेंड ये यकृत से संबंधित है पीलिया रोग, याद रखिएगा ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची एक सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कोड को सही विकल्प चुन के भरिए। देखिए सूची एक सूची दो दिए हुए हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा चलिए आपसे भी बताएंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर जो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, तीन एक चार दो हो जाएंगे, मिला लीजिएगा आप सभी। देखिए क्या कहना चाह रहा है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे ए सुटेबल बॉय पुस्तक के लेखक जो हैं वो विक्रम सेठ हैं। कौन है इसके लेखक? विक्रम सेठ इसके लेखक हैं। ट्रेजर आइसलैंड के जो लेखक हैं इसके लेखक हैं आर एल स्टीवेंसन। उसके बाद शाहनामा के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं फिरदौसी। उसके बाद राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है कलहन। तो याद रखिएगा आप सभी, मिलान कर दिए सही से आप सभी देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, वित्त आयोग एक है, तो इसका option number B right answer है, संवैधानिक संस्था है वित्त आयोग। Option number A correct answer है, याद रखिएगा आप सभी, क्या है? संवैधानिक संस्था है वित्त आयोग। अगला क्वेश्चन है, और वन संविधान के किस अनुसूची के अंतर्गत आते हैं?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, समवर्ती सूची में आते हैं। समवर्ती सूची क्या होता है? जिसमें कि केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम मानव कौन था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में सी जाएंगे रॉबर्ट पियरी। देखिए रॉबर्ट पियरी जो फ्रेंड ये उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम मानव था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे डीजल लोकोमोटिव वर्कर्स कहाँ स्थित है फ्रेंड? तो ये स्थित है वाराणसी में। Option number D right answer रहेंगे। उसके बाद जो है कि मैथमेटिक्स का पोर्शन है और अभी जो है कि हम सभी जनरल अवेयरनेस के पोर्शन को कवर कर चुके हैं, जिसमें कि जनरल अवेयरनेस का 32 क्वेश्चन था। तो 32 क्वेश्चन को हम सभी कवर कर चुके हैं और अब जो बचा हुआ है वो है मैथमेटिक्स का पोर्शन, और जल्द ही कोशिश करेंगे मैथमेटिक्स का पोर्शन को कवर करवाने का, और जो हिंदी और इंग्लिश बच चुके हैं वो भी आपको कवर करवा देंगे जल्द ही। तो दूसरे वीडियो में आपको कवर करवा देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा तो आपको दिक्कत होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सभी मैथमेटिक्स का पोर्शन कवर करेंगे, उसके बाद हिंदी का पोर्शन कवर कर लेंगे और इसी में इंग्लिश का भी पोर्शन कवर करवा देंगे। तो ये तीनों एक ही वीडियो में कवर करवा देंगे, तो आप सभी देख लीजिएगा। और अभी जो है कि हम सभी जनरल अवेयरनेस को कवर कर चुके हैं, अ, 62 क्वेश्चन। तो चलिए आज के ये क्लास कैसा लगा आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के ये क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर कीजिएगा आप सभी। और आप सभी मेरे साथ जरूर जुड़िए, कंप्लीट तैयारी आपको करवाया जाएगा, कहीं आपको जाने का जरूरी नहीं है। तो नीचे का सब्सक्राइब बटन दिया उसे दबा के सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को प्रेस कर लीजिएगा। जल्दी प्रैक्टिस सेट आप सभी के लिए लॉन्च कर दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। आप सभी आज की इस वीडियो को शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।